हे गाइस, आप लोग बार बार बोलते हो कि कोई नॉलेजेबल वीडियो हमारे पास आनी चाहिए, नॉलेजेबल वीडियो, ठीक है। तो ये एक नॉलेजेबल वीडियो है और वीडियो स्टार्ट होने से पहले मैं आप लोगों को बता देना चाहता हूँ, वीडियो थोड़ा सा बोरिंग होगा और लेक्चर ज़्यादातर होगा, ठीक है। तो लेक्चर ज़्यादातर होगा तो स्टार्ट करते हैं। देखिए, अगर आप, बहुत सारे ऐसे लोग हैं जो बोलते हैं कि भाई आप Nifty 50 में स्टॉक में निवेश किया करो, और ये जो Nifty 50 है अगर आप यहाँ पर निवेश करोगे तो आप सेफ रहोगे, आपको अच्छा खासा मुनाफा भी होगा। लेकिन मैं आपको बोलता हूँ कि दुनिया में Nifty 50 से बुरी चीज़ कोई है नहीं, कुछ भी नहीं है। Nifty 50 से बुरी चीज़ आज तक मैंने कभी देखा नहीं। और मैं आपको बताना चाहता हूँ Nifty 50 में और एक रुपये के शेयर में कोई फ़र्क आपको नज़र आता है? मुझे कोई नज़र नहीं आता। दोनों को मैं इक्वली डिज़र्व करता हूँ, दोनों को मैं इक्वली वैल्यू देता हूँ। Nifty 50 हो या वन रुपीज़ का वैल्यू हो, दोनों का इक्वली वैल्यू देता हूँ। पता है क्यों? अगर आपने स्टडी नहीं किया है, अगर आपने पेशेंस नहीं रखा है मार्केट में, तो कोई भी ऐसा इंसान, कोई भी ऐसा इंसान नहीं है जो बोल सकता है Nifty 50 के शेयर में आप लोगों को मुनाफा होगा। अभी देखिए, ये वीडियो देखने के बाद बहुत सारे लोग ऐसे कमेंट करने वाले हैं कि भाई ये जो बोल रहा है इसके बातों में मत आना, क्योंकि Nifty 50 के स्टॉक बहुत अच्छे होते हैं, वहाँ पर भी निवेश करो। लेकिन प्लस ऐड कर लो अपने कमेंट में, एक और कमेंट वहाँ पर ऐड कर लो कि Nifty 50 का जब स्टॉक खरीदना है तो कौन से वाले स्टॉक खरीदना है, मेंशन करके बताओ। मैं भी तो देखूँ तुम्हारे पास कितना दम है, मैं भी तो देखूं भाई तुम मतलब तुम बोलते जा रहे हो कि भाई Nifty 50 का स्टॉक खरीदो, चलो मैंने मान लिया Nifty 50 का मैं स्टॉक खरीदूंगा, या कोई भी इंसान, सभी लोगों को Nifty 50 खरीदना ही खरीदना है, लेकिन कौन सा स्टॉक खरीदना है नाम लेके बता सकते हो क्या तुम? नहीं बता सकते। क्यों? उनको तो भाई समझ रहे हो ना, बाबा बनना है तो बाबा बनने के लिए कुछ भी बोलना सही होता है। मैं आपको बताना चाहता हूँ, आप, मैं आपको 10 ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूँ, 8-10 ऐसे एग्जाम्पल दे सकता हूँ, आप सुनते सुनते थक जाओगे, लेकिन मैं आपको बोलता हूँ मेरा एग्जाम्पल नहीं खत्म होगा कि दो रुपया के शेयर जितना सेफ होते हैं ना, उतना Nifty 50 भी सेफ नहीं होता। हालांकि इतना याद रखिएगा, जब तक आपने स्टडी नहीं किया, जब तक आपने नॉलेज नहीं लिया और जब तक आपके पास पेशेंस नहीं है, तो आप कहीं पर भी इन्वेस्ट कर लो, दुनिया के किसी भी कोने में आपको कुछ भी नहीं मिलने वाला। तो Nifty 50 कौन सी बड़ी चीज़ है, Nifty 50 कौन सी बड़ी चीज़ है उसके सामने? और जितने भी बड़े लोग हैं हमारे मार्केट से, जितने भी बड़े लोगों ने बड़ा बड़ा पैसा कमाया है और बड़ा बड़ा पैसा बनाया है, तो पहला एग्जांपल मैं ले लेता हूँ राकेश झुनझुनवाला को, क्योंकि ये वही व्यक्ति हैं जिनको वॉरेन बफेट के साथ नाम लिया जाता है और वॉरेन बफेट शेयर मार्केट के भगवान हैं, इतना याद रखिएगा, वो ऐसे बोले जाते हैं, ठीक है, शेयर मार्केट के जादूगर। तो सोच सकते हैं राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में कभी अभी आपने देखा होगा जो टॉप क्लास के स्टॉक होते हैं लार्ज कैप के, मैं आपको दिखाऊंगा ज़्यादातर ये 80% या 70% शेयर जो है पेनी शेयर्स ही होते हैं राकेश झुनझुनवाला के पोर्टफोलियो में। विजय खिड़िया के बारे में अगर आप लोग नहीं जानता हो तो बहुत इंटरेस्टिंग आएगा, आप लोगों को नींद नहीं आएगी जब तक इनके बारे में आप पूरी तरीके से नहीं जान लोगे। ये कार देख रहे हो ना, देखिए किसी ने सच्ची, किसी ने एक डायलॉग बोला है कि आप एक, हमारे पास एक नींद ऐसी चीज़ है जो हम जब भी सो जाते हैं तो एक सपना देखने का जो आदत होना, होता है ना, ड्रीम, हम कहीं भी देख सकते हैं, कुछ भी देख सकते हैं। ड्रीम, ड्रीम में हम कुछ भी देख सकते हैं कि हम लाखों अरबों करबों के मालिक हैं, लेकिन ड्रीम में हम कभी भी नहीं देख सकते ऐसा कार है। भाई हमारी भी एक औकात होती है, लिमिट होती है, समझ रहे हो ना। करोड़ों की गाड़ी है, यहाँ पर देख सकते हैं ऑडी, करोड़ों की गाड़ी है, और जो हम सपने में भी नहीं सोचते, सोच सकते वो इनके पास है। और ये कौन से स्टॉक में निवेश करते होंगे, आपको क्या लगता है? ये लार्ज कैप वाले स्टॉक में निवेश करते हैं, ये ऐसे शेयर में निवेश करते हैं जिसका शेयर का प्राइस थ्री थाउजेंड से गिर के लगभग मान लीजिए थ्री थाउजेंड से गिर के मान लीजिए फिफ्टी रुपीज़ के आसपास आ चुका है, ऐसे स्टॉक में निवेश करते हैं। भाई क्या वैल्यू है, समझ रहे हो ना? ये थ्री थाउजेंड का शेयर आज के डेट में ये फिफ्टी रुपीज़ में है, फिफ्टी रुपीज़ वाले ऐसे स्टॉक में निवेश करते हैं, मतलब डूबे हुए कंपनी में। और ये देख लीजिए आप डीमार्ट के ऑनर को तो आप पहचानते हैं, ये वही व्यक्ति हैं जो आप लोगों के साथ काम करते हैं, आप लोग साथ का, काम करते थे, लेकिन फ़र्क क्या था, आप लार्ज कैप वाले स्टॉक में पैसा लगाते रह गए। और ऐसे ऐसे लोग अगर अभी भी मैं आपको बताता हूँ, इनके पोर्टफोलियो में ninety percent, ninety percent stock जो है वो पेनी स्टॉक्स है, ninety percent stock penny stocks है। और ये वही व्यक्ति है जो डीमार्ट के ऑनर है। फ़र्क यही है कि ये आज के डेट में एक ऐसी कंपनी बना ली है जिनमें आज हम इन्वेस्ट कर रहे हैं, ये वही व्यक्ति है जिनके साथ सब लोग काम करते थे, समझ रहे हैं ना। फ़र्क यही है, ये आगे निकल गए और हम अभी भी Nifty 50 Nifty 50 किए जा रहे हैं। अब आते हैं वापस एग्जाम्पल पे, तो जितने भी लोग हैं जो Nifty 50 को सपोर्ट करते हैं, हालांकि प्लीज़ एक शेयर का नाम बताइए Nifty 50 में जो आपका फेवरेट है, आपको मुनाफा दे सकता है, इतना कॉन्फिडेंस तो आपके पास होना चाहिए। अब इनकी क्लास लेना स्टार्ट करते हैं। इंडसइंड बैंक, ये लगभग 2000, ये जो इंडसइंड बैंक आप लोग दिख रहा है, इसका जो शेयर का प्राइस 2000 हुआ करता था, आज के डेट में आप लोग को मिल रहा है 500 रुपीज़ में, 75% का नुकसान, 75% का नुकसान, ठीक है। और उसके बाद बजाज फाइनेंशियल, ये बजाज फाइनेंस फिर भी अच्छा स्टॉक है, सपोर्ट करता हूँ भाई, हाँ मैं सपोर्ट करता हूँ। एक्सिस बैंक क्या दिया भाई सालों भर में, क्या दिया एक्सिस बैंक ने, निकाल रिकॉर्ड निकाल के देख लो, कुछ भी रिटर्न नहीं दिया। उसके बाद बजाज ऑटो, हाँ बजाज ऑटो है सही है, बजाज ग्रुप ही अच्छा। आईसीआईसीआई बैंक ने, हाँ आईसीआईसीआई बैंक को मैं कभी भी सपोर्ट करता हूँ। अब ओएनजीसी की बात कर लेते हैं, ओएनजीसी ने क्या कभी निकाल के दिया किसी को? कुछ भी, कुछ भी नहीं। आईटीसी देख लीजिए क्या निकाल के दिया आप लोगों को, आज तो कुछ भी निकाल के दिया क्या आईटीसी? कुछ भी नहीं निकाल के दिया। एनटीपीसी, हिंडाल्को देख लीजिए, अब ये तो वो स्टॉक हैं जो अभी भी लिस्टेड है भाई, अब जिनकी निकल चुके हैं। डीएचएफएल क्या नहीं आता था? नहीं आता था, Nifty Nifty के आसपास आता था ना, क्या किया उसको भाई, धक्का मार के बाहर निकाल दिया क्योंकि उसने गलती किया था। येस बैंक ने क्या किया, धक्का मार के उसको भी बाहर निकाल दिया येस बैंक से। पीसी ज्वेलरी क्या किया, उसको भी धक्का मार के बाहर निकाल दिए। क्यों, क्यों ऐसा हो क्यों रहा है भाई, ऐसे क्यों? Nifty 50 में ऐसी कोई भी चीज़ नहीं है जो अच्छे हैं और ख़राब है। अब मैं अपना एग्जाम्पल देना स्टार्ट करता हूँ, और रुक जाइए, रुक जाइए एक मिनट और। टाटा देख सकते हैं, टाटा ग्रुप एक बहुत बड़ी कंपनी है। अब देख लीजिए टाटा मोटर, टाटा मोटर ने लोगों को क्या निकाल के दिया, अ, अभी अगर मैं इसका ऑल टाइम हाई चार्ट दिखाना चाहता हूँ, निकाल के दिया था लोगों को मुनाफा निकाल के दिया था। उसके बाद क्या निकाल के दिया, अकबर लगभग हम देखें टू the five two thousand fourteen के बाद से जब ये स्टॉक नीचे गिरना स्टार्ट किया तो लोगों को डुबा के ही छोड़ा है कि नहीं। अब ले लीजिए Tata motor, Tata steel, J S W steel, Jindal power, ये जितने भी है सारे Nifty 50 वाले हैं। लेकिन क्या निकाल के दिया आपको? हाँ लोगों को नुकसान दिया भाई, लेकिन मैं आपको बोलना चाहता हूँ Nifty 50 में 50% ऐसे स्टॉक हैं, 50% का मतलब 25 ऐसे स्टॉक हैं, 25 ऐसे स्टॉक हैं जो आप लोगों को किसी हालत में मुनाफा निकाल के नहीं देने वाले हैं और डुबा के ही रहेंगे आप लोगों को, चाहे जो भी कर लो, जब तक आपने स्टडी नहीं किया हुआ। इतना याद रखिएगा, जब तक आपने स्टडी नहीं किया है आपको कोई भी डुबा सकता है।
अब पहला एग्जाम्पल आप लोगों के सामने है, देख सकते हैं गोदरेज कंज्यूमर, नाम सुना होगा, बहुत कम लोगों ने नाम सुना होगा, नाम सुना होगा लेकिन बहुत लोगों के, बहुत कम लोगों के माइंड में ये स्टॉक होगा, क्योंकि वो, वो ज़्यादातर अच्छे लोगों को याद नहीं कर पाते हैं। लगभग चार रुपये का शेयर, केवल चार रुपये का शेयर कहाँ दौड़ रहा था भाई? ये वन थाउजेंड को टच किया था, वन थाउजेंड को टच किया था और अभी ये दोबारा वन थाउजेंड को टच करेगा, बस टाइम लगेगा थोड़ा, समझ रहे हो। तो ये क्या था, एक पेनी शेयर्स था, है था कि नहीं था? पेनी शेयर्स था ये। और ये स्टॉक्स देख लीजिए, अवंती फीडबा, गजब, थर्टी फाइव थाउजेंड परसेंट का रिटर्न देने वाली कंपनी का नाम है अवंती फीड। एक बार मिल जाए ना तो आपका लाइफ बन जाएगा। अवंती फीड जिसका शेयर का प्राइस कितना था, लगभग एक रुपये के आसपास था, और ये गया कहाँ तक था, तो इस ये कंपनी में लगभग थाउजेंड रुपीज़ के आसपास गई थी। उसके बाद थोड़ा गिरावट हुई है, समझ रहे हो। तो ये Avanti feed. Aurobindo pharma, Aurobindo pharma लगभग चार रुपये का शेयर आज के डेट में कितने रुपीज़ में दौड़ रहा है, आठ सौ रुपये के आसपास। और देखिए मैं ऐसी कंपनी का भी नाम ले सकता हूँ जैसे टाइटन, बजाज, लेकिन क्या है ना, ये लोगों के मन में बैठ चुका है, ये लोगों के मन में बैठ चुका है। तो मैं कुछ ऐसे स्टॉक बताऊंगा, ऐसे स्टॉक्स को एग्जांपल ले रहा हूँ जो ज़्यादातर लोग उसको फोकस नहीं करते हैं। ज़्यादातर अभी देखिए गोदरेज कंज्यूमर को कितने लोग फोकस करते हैं, बजाज के सामने, टाइटन के सामने। टाइटन सभी लोगों को पता है दो रुपये से दो हज़ार बन चुका है, लेकिन कितने लोगों को ये पता है कि और भी बहुत सारे ऐसे स्टॉक हैं जो नहीं बन चुके हैं यहाँ स्टॉक। ये है लुपिन, देख सकते हो, वाह गजब की कंपनी है भाई, राकेश झुनझुनवाला के पास भर भर के पड़ा हुआ है ये स्टॉक। लुपिन ये लगभग दो रुपये के आसपास थी, दो रुपये के आसपास थी। आज के डेट में कितना बन चुका है, अभी तो थाउजेंड रुपीज़ के आसपास चल रहा है, लेकिन कितना हो चुका था तो ये टू थाउजेंड बा एक बार आपने खरीद लिया ना तो पूरी लाइफ बन जाएगी। तो मैं आपको बस इस वीडियो के माध्यम से इतना ही बताना चाहता हूँ कि आप जितना वैल्यू Nifty 50 को देते हो ना, उतना वैल्यू आप एक रुपये के शेयर को भी दे सकते हो। अगर आपके पास इतनी हिम्मत है और बहाना ना मारने की शक्ति है आपके अंदर, तो आप नॉलेज और स्टडी के दम पे किसी भी स्टॉक को चूज़ कीजिए, वन रुपीज़ वाले स्टॉक को चूज़ कीजिए या Nifty 50 को, दोनों का वैल्यू आपके सामने इक्वल आएगा। क्योंकि अगर आपने स्टडी किया है ना सही से, अगर इतना डेडिकेशन है आप लोगों के पास कि आप लोगों ने सही से नॉलेज प्राप्त किया और सही तरीके से काम किया है, तो मार्केट में आप लोगों को प्रॉफिट मिलेगा ही मिलेगा। लेकिन आप ये सोच रहे हो कि भाई उसने बताया था, मेरे पड़ोस ने बताया था, या कुछ किसी ने भी बताया था, आप किसी के ऊपर डिपेंड हो तो आपको कुछ नहीं मिलने वाला। हालांकि आप देख लीजिए Nifty 50 में आप नहीं इन्वेस्ट करते हो, सही हो, मैं ये नहीं बोल रहा कि Nifty 50 में आपको निवेश नहीं करना, ऐसा बिल्कुल नहीं है। लेकिन मैं इतना ही बताना चाहता हूँ कि Nifty 50 में अगर आप निवेश करते हो तो उतना ही ज़रूरी आप लोगों को एक या दो रुपये वाले शेयर के नीचे, एक या दो रुपये वाले शेयर में निवेश करना जरूरी है। अगर आप ऐसे स्टॉक्स में निवेश नहीं करते हो तो ऐसे स्टॉक्स में भी आप लोगों को निवेश करके नहीं मिलेगा। मैं Nifty 50 से दस ऐसे स्टॉक बता सकता हूँ, दस या पाँच ऐसे स्टॉक बता सकता हूं जिसको Nifty 50 से मार के बाहर, धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया है। हाँ, क्यों धक्के मार के बाहर निकाल दिया गया है ये भी आपके सामने मैं रीज़न बता दूंगा, क्योंकि ये सारे स्टॉक्स ने लोगों को काफ़ी ज़्यादा नुकसान दिया, इसलिए निफ्टी ने क्या किया भाई, बाहर निकाल दिया। तो निफ्टी अपने अंदर उसी कंपनी को लेता है जो सही है, जो सही चल रहा है, लेकिन जब वो गंदगी, मतलब गंदगी फैलाने लगते हैं तो उनको धक्के मार के बाहर निकाल देता, समझ रहे हैं ना। तो इसीलिए मैं बोल रहा हूँ आप किसी भी कंपनी में निवेश करो, लेकिन उसका वैल्यू तभी तक आपको पता चलेगा जब तक आप स्टडी करोगे।
ये देखिए सन फार्मा, सन फार्मा कितने रुपीज़ का शेयर था ये? आज के डेट में Nifty का, Nifty 50 का टॉप लेवल में जाकर बैठा है फार्मा सेक्टर से। हालांकि, अ, सन फार्मा से ज़्यादा बड़े बड़े स्टॉक हैं जो अच्छे खासे मुनाफा दे रहे हैं। ये भी देख लीजिए दो रुपये के आसपास था, दो रुपये के आसपास था, पेनी शेयर था ना। आज के डेट में यहाँ देख लीजिए लगभग थाउजेंड रुपीज़ को इसने भी टच किया था और थाउजेंड रुपीज़ को टच करने के बाद आज के डेट में फाइव हंड्रेड में चल रहा। सन फार्मा, क्या पेनी शेयर्स खरीदना गलत है? दो रुपये का शेयर था, अगर पेनी शेयर खरीदना गलत है तो Nifty 50 में क्यों है ये भाई? Nifty ने इसको क्यों अपनाया? Nifty ने आखिर सन फार्मा को क्यों अपनाया? क्यों अपनाया? क्योंकि Nifty को पता है भाई किसी भी स्टॉक को अगर हमें अपने अंदर लेना है तो Nifty ने खुद बोलता है अगर Nifty 50 में अगर आप लोग को शामिल होना है ना तो आप लोग को, अ, मतलब जितने भी क्राइटेरिया है उसको पूरा करना पड़ेगा। Nifty बोलता है कि जितने भी मेरे क्राइटेरिया है उसको पूरा करना पड़ेगा। तो जितना जरूरी आप Nifty 50 का शेयर खरीदते हो उतना उससे ज़्यादा जरूरी आप दो रुपये वाले शेयर को भी ज़्यादा वैल्यू दे सकते हो अगर आप सही से स्टडी करते हो तो। अगर आप ये सोचते हो, बहुत सारे लोग ये बहाना मारने के लिए बोलते हैं कि भाई एक रुपये का शेयर मत खरीदो, दो रुपये का शेयर मत खरीदो, बस उनसे एक, एक सवाल पूछ देगा भाई क्यों नहीं खरीदना, रीज़न वाई, क्यों नहीं खरीदना है, कोई रीज़न नहीं बताएंगे, बस यही बता देंगे पेनी शेयर से मत खरीदो डूब जाओगे। क्या पेनी शेयर से डूब जाओगे? ऐसा होता है क्या? इसका मतलब तो ये हुआ जो गरीब पैदा हुआ है वो मर जाएगा, यही हुआ ना भाई। गरीब के पास क्या होता है, एक रुपये भी होता है, नहीं होता है जो। और जो अमीर पैदा होते हैं मतलब जिनके दादा परदादा बहुत बड़े हैं वो क्या होते हैं, इसका मतलब ये होता है कि दुनिया जो है गरीबों को जीने नहीं देगी। ऐसा कुछ भी नहीं होता। बहुत सारे ऐसे एग्जाम्पल हैं जो हमारे फिल्म इंडस्ट्री में भी बैठे हैं, हमारे पूरे आप देखोगे तो टॉप लेवल में बैठे हैं, जो गरीब थे, जिनके पास कुछ भी नहीं था। आयशा मोटर, आयशा मोटर ये अभी कितना आप लोगों को दिखा रहा है, हालांकि स्प्लिट हुआ था, ये दस रुपये का शेयर था, चलिए जो दिखाई दे रहा है वही मान लेते हैं, एक रुपये का शेयर। आयशा मोटर ने जो गजब का प्रॉफिट दिया था ना, थर्टी फाइव थाउजेंड का इसने जो हाईएस्ट बनाया था ना, तब लोग देखते ही रह गए थे, देखते ही रह गए थे भाई। ये एक छोटा सा स्टॉक जिसको लोग आज तक वैल्यू नहीं देते थे, मुंह घुरा के देखते भी नहीं थे, वो थर्टी थर्टी फाइव थाउजेंड का हो गया। तो अब हुआ जब ये स्टॉक लगभग ट्वेंटी थाउजेंड को क्रॉस करना स्टार्ट किया ना, तब लोगों ने इसके ऊपर ध्यान देना स्टार्ट किया और ख़रीदना स्टार्ट किया। क्यों पता है? हमारे खून में महंगाई बसती है, हम भाई महंगे स्टॉक को खरीदना पसंद करते हैं, मतलब जो एक्सपेंसिव है ना हम उनको ज़्यादा वैल्यू देते हैं, और जिनका मान लीजिए जिसके प्राइस बहुत कम है उनको वैल्यू नहीं देते हैं। ऐसा ही होता है हमारे साथ बहुत सारे लोग। और एक चीज़ यहाँ पर देखिए, ये, ये जो चीज़ मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ ना, यहाँ पर आपकी आंख खुलेगी। एक रुपये दो रुपये का शेयर मत खरीदना, ठीक है, मत खरीदना। ये देख लीजिए मदरसन सुमी, मदरसन सुमी की बात करते हैं तो एक रुपये में आप दस शेयर खरीद सकते थे, एक रुपये में दस शेयर खरीद सकते थे। भाई तुम एक रुपये वाले शेयर खरीदोगे तो एक रुपये में एक ही क्वांटिटी आएगा आपके पास, लेकिन अगर यहाँ पर तुम एक रुपये लगा देते हो तो एक रुपये में लगभग तुमके, तुम्हारे पास आठ या दस शेयर आ जाते आराम से, समझ रहे हो ना। ये इतना ज़्यादा पेनी शेयर्स था, इतना ज़्यादा पेनी शेयर्स भी कुछ होता है। ऐसे शेयर्स तुम किसी को बता दो तो बहुत सारे लोग कमेंट करना स्टार्ट करेंगे, भाई तुम तो डुबा दोगे यार, तुम तो ये कर दोगे। प्रॉब्लम यही है, डुबा क्यों दूंगा, क्यों डुबा सकता हूँ? तो आपने स्टडी किया है सही से, नॉलेज लिया आपने सही से? नहीं भाई, मैं तो ऐसी तरह बोल रहा हूँ। तो सोच लीजिए इतनी छोटी सी स्टॉक जिसने Nifty में जगह बनाई है, अपने लिए Nifty में जगह बनाई है, इससे भी कोई छोटा और इससे भी ज़्यादा पेनी शेयर्स आपको लोग देखने को मिलेगा? नहीं मिलेगा, नहीं मिलेगा। समझ सकता हूँ, इतना छोटा छोटा पेनी शेयर्स है। देखिए हालांकि मेरे पास एग्जाम्पल तो बहुत है, लिस्ट है, मैंने लिस्ट पूरा निकाल रखा है पूरा, हालांकि मैंने आप लोगों को कई बार दिखाया है, लेकिन मैं आप लोगों को कंक्लूजन इतना ही देना चाहता हूँ कि या तो आप पचास रुपये वाले शेयर खरीदो या तो आप फिफ्टी थाउजेंड रुपीज़ वाले शेयर खरीदो, दोनों का वैल्यू इक्वल है, दोनों का वैल्यू इक्वल है जब तक आप स्टडी ना कर लो, जब तक आप स्टॉक को सही तरीके से एनालाइज ना कर लो, जब तक आप इसके बारे में पूरा कुंडली ना निकाल लो, तब तक इतना याद रखिएगा, तभी ये शेयर का वैल्यू बढ़ेगा जब आप लोगों ने इसको सही से स्टडी किया होगा, सही से एनालाइज किया होगा, कंपनी के बारे में देखा होगा। और जब तक आप लोगों ने एनालाइज नहीं किया है तो आप दोनों में से कोई भी शेयर खरीदो, या तो फिफ्टी थाउजेंड वाले खरीदो या तो फिफ्टी रुपीज़ वाले खरीदो, नुकसान तो होना ही है, नुकसान तो होना ही है चारों तरफ से। तो इस वीडियो को देखने के बाद से कल से अगर आप कोई भी शेयर को खरीदो तो उसके बारे में दस बार जान लो, समझ रहे हो ना। अगर आप नहीं जानोगे उस कंपनी के बारे में, किसी इंसान ने बोल दिया Nifty 50 में खरीद लो, Nifty 50 ही सबसे ज़्यादा लॉस देने वाली कंपनी है, सबसे ज़्यादा, लेकिन जब तक आपने स्टडी नहीं किया, जब तक आपने स्टडी नहीं किया, इतना याद रखिएगा। तो जब भी किसी शेयर को खरीदो तो उसके बारे में सही से स्टडी करो, सही से स्टडी करो, तब प्रॉफिट तो खुद आपके पीछे चल के आएगा, खुद आपके पीछे चल के आएगा। हालांकि Nifty 50 में ये नहीं बोल रहा हूँ कि भाई गलत है, निवेश मत करो, ऐसा नहीं है, मैं वैल्यू देने की बात कर रहा हूँ जब तक। और अगर आप यहाँ पर मुझसे पूछते हो कि भाई कुछ तुम ही बता दो, दो रुपये वाले दस रुपये वाले शेयर, तो देखिए मैं क्या बताऊं आप लोगों को, मैं तो डेली वीडियो बनाता हूं, आप वहां पर देख लेते हो, मैंने भी बहुत सारे स्टॉक बता रखे हैं, लेकिन ये आपका, ये आपका रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि आप भी बहुत सारे स्टॉक्स के बारे में स्टडी करो। और जब तक आप खुद ही नहीं करोगे, देखिए मैं एक इंसान हूँ, मैं ज़्यादातर क्या सक-, कर सकता हूँ, दस या बारह स्टॉक के बारे में एनालाइज कर सकता हूँ, लेकिन आप हज़ारों हो, आप अगर एक एक मिल के भी अगर एक एक स्टॉक के बारे में एनालाइज करने स्टार्ट कर दिए तो आप टेन थाउजेंड लोग हो, मैं केवल एक हूँ, तो सोच लीजिए एक दिन में टेन थाउजेंड स्टॉक को आप स्टडी कर पाओगे, लेकिन करना स्टार्ट करेंगे तब ना, ये आपके ऊपर डिपेंड है। तो ये वीडियो केवल मैं नॉलेज के लिए बनाना चाहता हूँ, हालांकि मैं ये नहीं बोलता हूँ Nifty 50 मत खरीदो, बहुत सारे लोग ये भी कमेंट करेंगे भाई तू ही तो बोलता है Nifty 50 में खरीदने के लिए, ये करने के लिए। मैं किसी भी स्टॉक को गलत नहीं बोल रहा हूँ, सही नहीं बोल रहा हूँ, जब तक आप उसको जान ना ले, ठीक है। और अगर आप स्टॉक मार्केट में नए हो और आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन करना चाहते हो तो एंजल ब्रोकिंग में आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। देखिए अगर आपको फ्री में दिया जा रहा है डीमेट अकाउंट सही है, और उसके साथ साथ आप लोगों को नॉलेज भी मिलना स्टार्ट हो जाएगा। वैसे भी एंजल जीरोधा जैसे जो प्लेटफॉर्म है अच्छे वाले प्लेटफॉर्म है जहाँ पर आप और आपका पैसा दोनों सेफ है। यहाँ पर एक ग्रुप है, ये एंजल का खुद का ग्रुप है, जहाँ पर ये लोग आपको बताते हैं क्या खरीदना है, नहीं खरीदना है, बेचना है, नहीं बेचना है, intraday future option, short term, long term सब आपको बताते हैं। मतलब डीमेट अकाउंट फ्री में, डिलीवरी चार्जेस फ्री में, वो लोग ग्रुप में आप लोग को नॉलेज देते हैं, केवल ट्वेंटी रुपीज़ आपसे लिया जाता है, वो भी इंट्राडे ट्रेड में जो हर जगह लगता है। तो डिस्क्रिप्शन में लिंक है, वहाँ से जाके आप अपना डीमेट अकाउंट ओपन कर सकते हो, डिस्क्रिप्शन में लिंक आप लोगों को दिया गया है।